नमस्कार मेरा आखी और आप देख रहे हैं उत्राखन बुलिटिन उत्राखन बुलिटिन की शुरुआत करेंगे लेकिन उससे पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर बागिश्वर में दो महीने बाद खोली गई शराब की दुकाने शराब की दुकाने खुलते ही लोग लगे लंबी कतारों में पिथोरागड में सर्यू नदी में डूबने से पांच बच्चों की हुई मौत शादी के बाद बहन को छोड़ने सेरा घाट आये थे पांचों बच्चे उत्राखण ने बेते दिन सामने आये कोरोना के 546 नए मामले कोरोना से बेते दिन 13 मरिजों ने तोड़ा दब पिथोरागड में पहाडी का एक हिस्सा भरभरा कर गिरा नीचे लैंडसलाइड होने से लिपुलेक मोटर मार्ग हुआ पूरी तरहाबन और अब खबरे विस्तार से बागिश्वर में आज लगभग दो महीने बाद शराब की दुकाने खोली गए जिसके चलते दुकानों के बाहर लोगों की लंबी कतारे देखने को मिली दरसल सरकार में 9, 11 और 14 जून को प्रदेश में शराब की दुकाने खोलने का फैस्ता लिया है इस तोरान पुलिस की ओर से सोचल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करने वालों पर चैलानी कारवाई की गई वहीं शराब खरीदने आई लोगों ने बताया कि शराब की बोतलों पर मर्पी से ज्यादा पैसा दुकानधारों के ओर से वसूला जा रहा है इस तोरान आपकारी अधिकारी ने बताया कि पुराने स्टॉक होने के कारण शराब को नई रेटों से बेचा जा रहा है वहीं ओवर रेटिंग का मामला आने पर पुलिस की ओर से कारवाई अमल मिलाई जाएगी उधम सिंग नगर के SSP दिलिप सिंग कुवर की पतनी और उनकी टीम पुलिस कर्मियों के लिए मास्क और फेश शिर्ड तयार करने में जुटी हुई है आपको बता दें कि उन्होंने अब तक 1000 फेश मास्क और 1000 फेश शिर्ड तयार कर जरूरत बन लोगों को बाटी है उस दोरान SSP दिलिप सिंग कुवर की पतनी विनीता कुवर ने बताया कि फ्रेंट लाइन के करमचारियों को ड्यूटी के दोरान बनाए गए फेश मास्क और फेश शिर्ड से कोरोना संक्रमेंट से बचने में मदद मिलेगी बाशपुर में बाल विकास परियोजना के तहर तिन से छे साल तक के बच्चों को दिये जाने वाले मल्टी ग्रेन बिसकिट की हालत खस्ता हाल हुई है आपको बता दें कि आंगन बाड़ी कारेकरताओं की ओर से बच्चों को बाटे जाने वाले बिसकिट के पैकेट चूरन में तबदिल हो चुके हैं दोरान आंगन बाड़ी कारेकरताओं ने जिला कारेकरम अधिकारी उधेप्रताप से मामले में शुकायत की वही मामले में संग्यान लेते हुए उधेप्रताप सिंग ने बताया कि अगर वाहन में लोड़िंग करते वक्त कुछ पैकेट खराब हो गए है तो उन्हें रिप्लेस कर दिया जाएगा यह multi grain biscuit है जिसमें हम लोगों ने इसमें कई तरह के आनाजों को मिला करके और इसमें देशी घी में यह biscuit हमारी सारसकंद की सेजी ग्रूप की महिलाएं इसको तयार कर रही है उनके माद्यम से आज पाइलट पॉजट के रूप में पहली बार इसको लाँच किया गया है तो biscuit जो है जो वहां से आया है उसमें अगर दो चार बिस्किट कहीं अगर चूटे हुए है तो यह पहली बार अभी हम लोग इसको पाइलट पॉजट के रूप में सुरू कर रह उत्रा घंड को केंदर सरकार ने जल जीवन मिशन योजना के तहत खासी राहत प्रदान की है इस दोरान पेजल मंतरी बिशुन सिंग चुफाल ने बताया कि पहले 25,000 रुपे प्रती परिवार केंदर से राज्य को मदद मिल रही थी वहीं अब केंदर ने इस धनराशी को बढ़ा दिया है साथ ही उन्होंने कहा कि प्रदेश में 60,000 से 70,000 रुपे भी कनेक्शन देने में खर्च हो रहा है तो सरकार उसे वहन करने के लिए पूरी तरहां तयार है पिथोरागर जिले के धारचूला के कनार गाउं को सडक मार्क से जोड़ने की मां को लेकर जिला पंचायत सदस्य और ग्रामिनू ने जिला अधिकारी के माध्यम से मुख्यमंत्री को ग्यापन भेजा इस तोलान ग्रामिनू ने बताया कि सडक मार्क नहीं होने से लोगों को कई किलो मीटर पैदल चल कर जाना पड़ता है जिससे उन्हें काफे दिक्कतों का सामना करना पड़ता है वहीं जिला पंचायत सदस्य गंगोत्री दताल ने कहा कि मुख्यमंत्री की घोशना के बाद भी गाउ को सडक मार्क से नहीं जोड़ा गया है साथ्रिया बुन्हों ने प्रोशासन से गाउ को जल से जल सडक मार्क से जोड़ने की मांग की है जिसमें की कना कि जो सडक की मांग है वो जो है पूरा हुपायक और यहीं आसा करते हूं कि इस सडक को जो है करने की कित्वा करें और जो हमारी मात सकती है जिसे गर्भु अति महलाएं हैं बुड़े बुजुर्गें हैं इनको जो बीस किलो मीटर पैदल रास्ता अपनाना पड़ता है और यहां पर जब कभी कोई बिमार हो जाता तो उनको जो है शडक पहुचाने में 20 किलो मीटर का करना पड़ता है और कई बार तो ऐसा इस्तिती आ गए कि लोगों ने आधे अधोरे रस्ते में ही दम तोड़ दिया है और अभी हाली में यह बीच में करीब एक मैने पहले की घटना बताती हूं आपको एक गर्भु अति महला जो है गाउं में बिमार पड़ी और उनको ला खबरों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले